नमस्कार, मैं प्रिया। आज उनतीस मई खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बालू के अवैध खनन को लेकर पुलिस सख्त, इंदिरा आवास योजना में Bihar का बढ़ा कोटा। अब Bihar के सभी गश्ती वाहनों पर पुलिस मुख्यालय की होगी नजर। Patna एम्स में दो से अठारह साल तक के बच्चों पर वैक्सीन ट्रायल हुई शुरू। सुशांत सिंह राजपूत के दोस्त सिद्धार्थ पिठानी को एनसीबी ने किया गिरफ्तार। अब चले बढ़ते हैं Bihar की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में मिले Covid 19 के 2000 से कम मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर सत्रह मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या चौबीस पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो Araria में पचासी, अरवल में बारह, Aurangabad में सोलह, बांका में चौदह, बेगूसराय में एक सौ उनतीस, Bhagalpur में सैंतीस, भोजपुर में नौ, बक्सर में तेरह, दरभंगा में चौवालीस, east Champaran में तिरपन, गया में तेईस, Gopalganj में अंठानवे, jamui में पच्चीस, jehanabad में ग्यारह, kaimur में पांच, katihar में साठ, khagaria में बयालीस, kishanganj में इक्यावन, lakhisarai में बारह, madhepura में इकतीस, madhubani में तैंतालीस, munger में तेईस, muzaffarpur में अठहत्तर, nalanda में अंठानवे, nawada में छह, Patna में दो सौ अड़तीस, purnea में संतावन, rohtas में तेईस, saharsa में सैंतालीस, samastipur में चालीस, saran में पचपन, shiekhpura में सात, sheohar में ग्यारह, sitamarhi में बारह, siwan में पैंतालीस, सुपौल में छिहत्तर, vaishali में अड़सठ, West Champaran में तैंतीस मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही पचपन ऐसे मामले सामने आए हैं जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। वहीं Bihar में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर पांच हजार तीन सौ बासठ मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। वहीं बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में बानवे हजार एक सौ तिहत्तर सैंपल की जांच की गई है। स्पेशलिस्ट मेडिकल ऑफिसर और जनरल मेडिकल ऑफिसर के पदों पर आवेदन की आखिरी तारीख बढ़ी आगे। स्पेशलिस्ट मेडिकल ऑफिसर और जनरल मेडिकल ऑफिसर के पदों पर आवेदन करने की तारीख को आगे बढ़ा दिया गया है, जिसके तहत बीटीएससी की तरफ से आधिकारिक जानकारी भी साझा कर दी गई है। Bihar टेक्निकल सर्विस कमीशन के मुताबिक स्पेशलिस्ट मेडिकल ऑफिसर और जनरल मेडिकल ऑफिसर के पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवार अब पांच जून दो हज़ार इक्कीस तक अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे में इस पोस्ट पर आवेदन के इच्छुक अभ्यर्थी बीटीएससी के आधिकारिक वेबसाइट परीक्षा डॉट एन आई सी डॉट I N पर एमओ सहित अन्य पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब Bihar के सभी गश्ती वाहनों पर पुलिस मुख्यालय की होगी नजर। Bihar के सभी गश्ती वाहनों पर पुलिस मुख्यालय की खास नजर रहने वाली है। मिली जानकारी के अनुसार इन सभी गाड़ियों पर जीपीएस लगाया जाएगा। आपको बता दें कि मुख्यालय को अक्सर यह सूचना मिलती है कि गश्ती के दौरान थाने के दरोगा और जमादार लापरवाही बरत रहे हैं, जिस वजह से पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर थाने की गश्त वाहनों पर जीपीएस लगाया गया है। थाने के सभी वाहनों में लगे जीपीएस सिस्टम के माध्यम से पुलिस मुख्यालय के साथ साथ जिला पुलिस अधीक्षक भी गश्त वाहनों को ट्रैक कर सकेंगे। Bihar के सभी थानों के गश्ती वाहनों में लगाई गई जीपीएस सिस्टम का कंट्रोल रूम पुलिस मुख्यालय और सभी जिला पुलिस अधीक्षक के कार्यालय में बनाया गया है।
प्राथमिक माध्यमिक स्कूलों के शिक्षक की बहाली का मामला 31 मई तक टला। बीते दिन Patna हाईकोर्ट में हुई सुनवाई के बाद प्राथमिक माध्यमिक स्कूलों में शिक्षक बहाली के मामले को 31 मई तक टाल दिया गया है। चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने इस मामले पर सुनवाई की। आपको बताते हैं कि Bihar में छठे चरण के नियोजन की प्रक्रिया के तहत करीब सवा लाख प्राथमिक माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षकों के पद पर शिक्षक बनने का मौका मिलने वाला था, लेकिन अब इकतीस मई तक इसे टाल दिया गया है। ज्ञात हो पिछले साल दिव्यांग उम्मीदवारों के आरक्षण देने के मामले पर कोर्ट ने सुनवाई करते हुए बहाली पर रोक लगा दी थी। एडवोकेट जनरल ललित किशोर ने कोर्ट से इस मामले पर जल्द सुनवाई का आग्रह किया था, जिसके बाद अब इकतीस मई को फिर से सुनवाई की जाएगी। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे अहम शर्मा की। अहम शर्मा का जन्म 22 जुलाई उन्नीस सौ नवासी को Bihar में हुआ था। अहम शर्मा एक भारतीय अभिनेता हैं जो सलीमपुर Bihar भारत के रहने वाले हैं। भारतीय टेलीविजन में अपनी उपलब्धियों के लिए वो जाने जाते हैं। उन्होंने उन्नीस सौ बासठ माई कंट्री लैंड सहित कई बॉलीवुड फिल्मों में भी अभिनय किया है, जिसका प्रीमियर उनहत्तरवें कांस फिल्म फेस्टिवल के मार्चे डू फिल्म में हुआ था। अहम शर्मा ने अब तक कई फिल्मों में काम किया है, जिसमें ब्लू ऑरेंजेस, ये जो मोहब्बत है, कर ले प्यार कर ले फिल्म शामिल है। इसके साथ ही उन्होंने चांद के पार चलो, सात फेरे, बैरी पिया, आहट, काली, फियर फाइल्स, सीआईडी, विक्रम बेताल, महाभारत, दोस्ती यारियां जैसी कई टीवी सीरियल में भी काम किया है। गांव से शहर तक तूफान के कारण बिजली आपूर्ति को लगा बड़ा करंट। Yaas तूफान का प्रभाव Bihar में भी साफ तौर पर देखने को मिला है, जिसके कारण लगातार हो रही बारिश से लोगों की दिनचर्या प्रभावित देखी गई है। घर से लेकर गली और मुख्य सड़कों पर जल जमाव की स्थिति देखने को मिल रही है। इतना ही नहीं, बिजली आपूर्ति के रास्ते में भी काफी बड़ी बाधा उत्पन्न हो गई है। तूफान और बारिश ने एक बार फिर से जल जमाव से राजधानी के लोगों को परेशानी में डाल दिया है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो फिलहाल आने वाले दो दिनों तक ऐसा ही मौसम रह सकता है। Patna के साथ साथ vaishali, nalanda, muzaffarpur में मौसम विभाग के मुताबिक वज्रपात के साथ ओले पड़ने की संभावना जताई गई है। बालू के अवैध खनन को लेकर पुलिस सख्त। बालू के अवैध खनन को लेकर पुलिस सख्त नजर आ रही है। यही कारण है कि घाटों पर पुलिस की गश्ती बढ़ा दी गई है। इतना ही नहीं, हर जिले में छापेमारी दल को नियुक्त करने पर भी सोच विचार किया जा रहा है। कुछ दिनों पहले ही खान एवं भूतत्व विभाग के प्रधान सचिव ने Bihar के डीजीपी और मुख्य सचिव को पत्र के माध्यम से अवगत कराया था कि पुलिस की मिलीभगत से अवैध बालू खनन का धंधा चल रहा है। इस बाबत पुलिस मुख्यालय के एडीजी ने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि बालू का खनन कुछ जिलों में सीमित है। इन जिलों में अतिरिक्त बल तैनात किया गया है। सभी जिलों की पुलिस को निर्देश दिया गया है कि वो जिला प्रशासन को सहयोग दे। अवैध बालू खनन के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है। Patna एम्स में 2 से 18 साल तक के बच्चों पर वैक्सीन ट्रायल हुई शुरू। Patna एम्स में 2 से 18 साल तक के बच्चों पर वैक्सीन की ट्रायल की प्रक्रिया शुरू हो गई है, जिसके तहत एम्स अधीक्षक डॉक्टर सीएम सिंह ने बताया है कि Covid 19 संक्रमण हो चुके तथा एंटीबॉडी विकसित हो चुके बच्चों को यह डोज नहीं लगेगी। इसके लिए ट्रायल में आने वाले सभी बच्चों का आरटीपीसीआर और एंटीबॉडी भी जांच करवाया जाएगा। बताया गया है कि ट्रायल में शामिल बच्चों को सात सौ रुपए प्रोत्साहन राशि और प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। आपको बता दें, Patna एम्स में 2 से 18 साल तक के बच्चों पर कोवैक्सीन के ट्रायल को किया जा रहा है। पहले फेज में 80 बच्चों पर वैक्सीन का ट्रायल होगा, जबकि थर्ड फेज में पाँच बच्चों का लक्ष्य रखा गया है। वहीं दूसरी तरफ कोविड 19 के रोकथाम को लेकर 18 से 44 साल तक के आयु वर्ग को टीका लगाने का काम जोर शोर से किया जा रहा है। इस मामले में Bihar की रफ्तार देश में सबसे ज्यादा है। कोविड 19 से बचाव के लिए मैथिली ठाकुर और दुलारी देवी ने की लोगों से अपील। Bihar की जानी मानी गायिका मैथिली ठाकुर ने हाल ही में कोविड 19 से बचाव के लिए लोगों से अपील की है, जिसके तहत उन्होंने 20 सेकंड का वीडियो जारी किया है। जारी किए गए वीडियो में मैथिली ठाकुर का मैथिली भाषा में सबसे पहले लोगों को प्रणाम कर अपना परिचय देते देखा गया। आगे उन्होंने कहा कि अभी कोविड 19 महामारी का बहुत ज्यादा विस्तार हो रहा है, गांव-गांव में कोविड 19 के मरीज मिल रहे हैं। मैं आपसे कहना चाहती हूं कि आपको कोविड 19 की जांच अवश्य करवानी चाहिए, आप लोग जागरूक बन के रहेंगे। इसके साथ ही पद्मश्री दुलारी देवी ने लोगों से अपील करते हुए कहा कि कोविड 19 से लड़ना है, यह महामारी है। जयप्रभा सेतु का अप्रोच पथ हुआ ध्वस्त। यूपी Bihar को एक साथ जोड़ने वाला जयप्रभा सेतु का अप्रोच पथ बीते दिन ध्वस्त हो गया। मिली जानकारी के अनुसार राष्ट्रीय राजमार्ग 19 पर मांझी घाट के पास यूपी Bihar को यह सेतु जोड़ता था। फिलहाल दोनों प्रदेशों की पुलिस ने सेतु के जरिए भारी वाहनों के आने जाने पर पूरी तरीके से रोक लगा दी है। जयप्रभा सेतु के दक्षिण मुहाने पर लगभग पचास मीटर के व्यास में सड़क पूरी तरह से क्षतिग्रस्त दिखाई दिया। पिच के नीचे का भाग पूरी तरीके से खोखला हो गया है, जिसके बाद पुल के ध्वस्त होते ही बड़ी गाड़ियों के आने जाने पर रोक तो लगा दी गई है, लेकिन छोटी गाड़ियों को सुरक्षा के साथ पार करने की अनुमति दे दी गई है। स्थानीय लोगों की माने तो पानी के तेज बहाव के कारण सड़क कटाव का दायरा और भी बढ़ता चला जा रहा है। हालात यही रहे तो अप्रोच पथ का जो हिस्सा बचा है वो भी बह जाएगा। इंदिरा आवास योजना में Bihar का बढ़ा कोटा। इंदिरा आवास योजना में Bihar के कोटे को बढ़ा दिया गया है, जिसके बाद Bihar का कोटा यूपी से तीन गुना ज्यादा हो गया है। वित्तीय वर्ष 2021-2022 में ग्यारह लाख उनचास हजार नौ सौ सैंतालीस आवासों को स्वीकृति दे दी गई है। आवास का आवंटन बीपीएल सूची के आधार पर नहीं, बल्कि लाभार्थियों का चयन सामाजिक, आर्थिक और जातीय जनगणना 2011 के आंकड़ों के आधार पर किया गया है। राज्य के ग्रामीण विकास विभाग के मुताबिक Bihar में अब तक चौवालीस लाख परिवारों को इंदिरा आवास मिल चुका है और उन्नीस लाख परिवारों को अगले साल का इंतजार करना पड़ सकता है। ग्रामीण विकास मंत्री चंदन कुमार ने बताया कि सर्वेक्षण में बत्तीस लाख संतावन हजार नौ सौ नब्बे ऐसे परिवार हैं जिनका नाम स्थायी प्रतीक्षा सूची में अंकित नहीं था। ऐसे परिवार की सूची करीब तीन साल पूर्व केंद्र सरकार को आवास ऐप प्लस पर भेजी गई थी। सुशांत सिंह राजपूत के दोस्त सिद्धार्थ पिठानी को एनसीबी ने किया गिरफ्तार। कुछ दिनों में सुशांत सिंह राजपूत को गुजरे हुए लगभग एक साल पूरे होने वाले हैं। वहीं दूसरी तरफ सुशांत सिंह राजपूत के मामले में आखिरकार क्या हुआ था, इस बात का खुलासा अभी तक नहीं हो पाया है, लेकिन एनसीबी लगातार इस मामले में छानबीन कर रही है। इसी क्रम में बीते दिन सुशांत सिंह राजपूत के दोस्त सिद्धार्थ पिठानी को गिरफ्तार किया गया है। एक अधिकारी ने शुक्रवार को बताया कि पिठानी को हैदराबाद से गिरफ्तार किया गया और मुंबई लाया गया। पिठानी राजपूत का दोस्त था और मुंबई के उपनगरी बांद्रा स्थित दिवंगत नेता के मकान में उनके साथ रह रहा था।
चमकी बुखार प्रभावित इलाकों के तीस हजार परिवारों को जल्द मिलेगा पक्का मकान। ग्रामीण विकास विभाग के मंत्री श्रवण कुमार ने हाल ही में चमकी बुखार प्रभावित इलाकों के तीस हजार परिवार को पक्का मकान मुहैया करवाने का दावा किया है, जिसके तहत उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि अब तक कुल परिवारों में से पचहत्तर प्रतिशत परिवारों के मकान पक्के बना दिए गए हैं और बाकी के मकान को पक्का करने का काम चल रहा है। चयनित परिवारों को प्रधानमंत्री आवास योजना और मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत पक्का मकान योजना का लाभ मिल रहा है। वहीं muzaffarpur के मीनापुर, कांटी, बोछा, मांगपुर और मुसहरी प्रखंडों के तीस हजार ऐसे परिवारों को चिन्हित किया गया है जिनके पास अपना पक्का मकान नहीं है। आपको बता दें, ये वही इलाके हैं जहां पर चमकी बुखार के कारण सबसे ज्यादा प्रभावित नजर आए हैं। Bihar को ब्लैक फंगस की दवा का 1460 वायल हुआ आवंटित। Bihar को ब्लैक फंगस की दवा का 1460 वायल आवंटित कर दिया गया है, जिसके तहत केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने कहा कि ब्लैक फंगस को लेकर केंद्र सरकार अत्यंत गंभीर है और राज्यों का हर तरीके से मदद कर रही है। इसी क्रम में Bihar को ब्लैक फंगस की दवा लिपोसोमल एम्फोटेरिसिन बी इंजेक्शन एम्बिसोम का आवंटन किया गया है। उन्होंने आगे कहा कि दवा की उपलब्धता और राज्यों की जरूरत के अनुसार लगातार आवंटन किया जा रहा है, जिस क्रम में गुरुवार को लिपोसोमल और एम्फोटेरिसिन बी एम्बिसोम इंजेक्शन का कुल अस्सी हजार वायल का आवंटन विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए भी किया गया है। अब सूबे में खुलेंगे छिहत्तर मोटर वाहन ट्रेनिंग स्कूल। सड़क सुरक्षा को लेकर बीते दिन परिवहन विभाग की मंत्री शीला कुमारी की अध्यक्षता में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए Bihar सरकार सुरक्षा परिषद की बैठक आयोजित की गई थी। बैठक में परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने कहा कि जिलों में ड्राइविंग टेस्टिंग ट्रैक का निर्माण एवं ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल खोलने की कार्रवाई की जा रही है। राज्य में कुल छिहत्तर ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल खोले जाएंगे। हालांकि पूर्व में अड़तीस जिलों के लिए इकसठ ड्राइविंग स्कूल खोलने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था, इसकी संख्या बढ़ाकर छिहत्तर कर दी गई है। चालकों की ड्राइविंग क्वालिटी में सुधार होने के बाद सड़क दुर्घटना में कमी आ सकेगी। परिवहन सचिव ने संबंधित पदाधिकारियों को निर्देश दिया कि पांच एनएच जहां सबसे अधिक सड़क दुर्घटनाएं होती हैं, वैसी सड़कों का सर्वे कराकर परिमार्जन का कार्य कराया जाए। साथ ही गंभीर सड़क दुर्घटना का शत प्रतिशत संयुक्त एवं वैज्ञानिक जांच और अनुसंधान का निर्देश दिया गया है। आठ साल की लड़की की शादी की वायरल हो रही तस्वीर का सच आया सामने। शुक्रवार को एक ट्वीट ने हलचल मचा दी थी, जिसके तहत किसी व्यक्ति ने बेमेल जोड़ी की तस्वीर ट्वीट की, जिसे nawada का बताया जा रहा था, जिसमें यह दावा किया गया कि गरीबी और मजबूरी के कारण माता पिता ने आठ साल की नाबालिग की अट्ठाईस साल के युवक से शादी करा दी है। मामला संज्ञान में आने के बाद छानबीन के बाद पता चला कि बच्ची nawada जिला वारिसलीगंज थाना क्षेत्र के मिल्की गांव की रहने वाली है। ग्रामीणों के अनुसार लड़की की उम्र उन्नीस साल से ज्यादा है। करीब डेढ़ महीने पहले ननिहाल से उसकी शादी हुई है। हालांकि अब लड़की का आधार कार्ड भी सामने आ चुका है, जिसमें उसकी जन्म तिथि एक जनवरी दो हज़ार दो दर्ज की गई है। इसी के साथ डीएम यशपाल मीणा ने बताया कि ग्रामीणों से पता चला कि करीब डेढ़ महीने पहले ननिहाल से ही उसकी शादी हुई है और उसकी उम्र उन्नीस साल से ज्यादा है। इस संबंध में jamui प्रशासन को जानकारी दे दी गई है, वहां भी जांच की जा रही है।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने लोगों को Yaas तूफान को लेकर सचेत रहने की दी नसीहत। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीते दिन Yaas तूफान को देखते हुए नसीहत जारी की है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि चक्रवाती तूफान Yaas के कारण लगातार बारिश और तेज हवा से कई जिले प्रभावित हुए हैं। निर्बाध बिजली आपूर्ति और सड़क पर आवागमन जारी रहे और जलजमाव न हो, इसके लिए संबंधित पदाधिकारी गण मुस्तैदी से काम कर रहे हैं। Bihar वासियों को भी मौसम विभाग की चेतावनी के अनुसार सावधानी बरतनी चाहिए। आपको बता दें, Bihar में लगातार पिछले छत्तीस घंटे से बारिश हो रही है। यही कारण है कि अब Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी लोगों से सतर्क रहने और सावधानी बरतने की अपील की है। ब्लैक फंगस की दवा के आयात पर आईजीएसटी से मिलेगी छूट। केंद्र सरकार की तरफ से ब्लैक फंगस के इलाज में इस्तेमाल दवा के आयात को आईजीएसटी में छूट देने का फैसला लिया गया है। वहीं बीते दिन आयोजित की गई परिषद की बैठक समाप्त होने के बाद वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि जीएसटी परिषद ने विदेशों से आयात होने वाली Covid 19 से जुड़ी मुफ्त सामग्री पर आईजीएसटी हटाने का फैसला जारी किया है। इतना ही नहीं, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने छोटे जीएसटी करदाताओं के लिए देरी से जीएसटी रिटर्न फाइल करने पर विलंब शुल्क घटाए जाने की रियायत योजना की भी घोषणा की है। आपको बता दें, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की अध्यक्षता में शुक्रवार को वस्तु एवं सेवा कर परिषद की बैठक आयोजित की गई थी। वैक्सीन के दोनों डोज अलग अलग लगने पर भी चिंता की कोई बात नहीं। वैक्सीन की दोनों डोज अगर अलग अलग लग जाए तो भी अब परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पॉल ने इसको लेकर अपना बयान जारी करते हुए इसे सुरक्षित बताया है। नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पॉल ने कहा कि हमारे नियम के अनुसार किसी भी व्यक्ति को कोरोना वैक्सीन के दोनों डोज एक ही कंपनी के वैक्सीन के दिए जाएंगे, यानी अगर किसी को कोवैक्सीन की पहली डोज पड़ी है तो दूसरी डोज भी उसी की पड़ेगी। लेकिन अगर किसी व्यक्ति के साथ ऐसा हुआ है तो उसे वैक्सीन के दोनों डोज अलग अलग कंपनी के वैक्सीन के दे दिए गए हैं तो भी यह चिंता का विषय नहीं है। जीतन राम मांझी ने की मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से पंचायतों के कार्यकाल को बढ़ाने की मांग। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के प्रमुख जीतन राम मांझी ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से अपील की है, जिसके तहत उन्होंने पंचायतों के कार्यकाल को बढ़ाने की नसीहत दी है। जिसके तहत पूर्व सीएम जीतन राम मांझी ने ट्वीट कर कहा कि कई बार आपातकाल के दौरान लोकसभा के कार्यकाल को संविधान के आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत बढ़ा दिया गया। कोरोना के आपात संकट को ध्यान रखते हुए नीतीश कुमार से आग्रह है कि पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल कम से कम छह महीने के लिए बढ़ा दिया जाए। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी सांसद रामकृपाल यादव ने सत्ताईस मई को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पत्र लिखा था। पत्र में उन्होंने मुख्यमंत्री से आग्रह किया था कि पंचायतों का कार्यकाल जो पंद्रह जून को खत्म हो रहा है उसे बढ़ाया जाए। आरसीपी सिंह ने तेजस्वी यादव पर किया हमला। Covid 19 के वर्तमान माहौल के बीच राजनीति भी अपने चरम पर नजर आ रही है, जिसके तहत जदयू के आरसीपी सिंह ने हाल ही में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर निशाना साधा है। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा कि ये राजनीति नहीं सेवा का समय है। हर किसी को दलगत सीमाओं से ऊपर उठकर मानवता की चिंता करनी चाहिए, लेकिन ऐसे समय में कुछ लोग ओछी राजनीति से बाज नहीं आ रहे हैं। हर मुश्किल वक्त में Bihar से भाग खड़े होने वाले आज नीतीश सरकार से सेवा का हिसाब मांग रहे हैं। यह अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण और निंदनीय है। इसके साथ ही जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह ने कहा कि जन सहयोग से हम लोग जल्द ही कोरोना के विरुद्ध जंग को जीतेंगे। उन्होंने कहा कि Bihar में नीतीश सरकार ने फिर सेवा और तत्परता की मिसाल कायम की है।
लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी ने सुशील मोदी पर एक बार फिर कसा तंज। सुशील मोदी और लालू प्रसाद यादव की बेटी के बीच सोशल मीडिया पर जंग इससे पहले भी देखने को मिली थी। वहीं एक बार फिर से रोहिणी आचार्य ने सुशील मोदी पर बातों ही बातों में निशाना साधा है, जिसके तहत रोहिणी ने ट्वीट कर कहा कि बरसाती मेंढक की भांति Patna के बाढ़ में हाफ पैंट में कूद फांद कर पड़ोसियों को मुसीबत में छोड़कर बोरिया बिस्तर लेकर Patna की सड़कों पर जो खड़े थे वो सदस्य कहीं दिखाई नहीं दे रहे। मनोरंजन टीवी बंद कर सोशल मीडिया में जो छाए हैं वही हाफ पैंट वाले चचा पड़ोसियों को छोड़कर Patna की सड़कों पर खड़े थे, आज कहीं नजर नहीं आए। गौर करने की बात यह है कि भारी बारिश के बाद एक बार फिर राजधानी Patna के कई हिस्सों में जलजमाव देखने को मिल रहा है, जिसके बाद से ही राजनीतिक बयानबाजी शुरू हो गई है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। उन्नीस सौ अड़सठ में दारा सिंह ने पहलवानी में विश्व चैंपियनशिप पर कब्जा किया। उन्नीस सौ सैंतालीस में आज ही के दिन इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट की स्थापना हुई थी। भारतीय जनता पार्टी के नेता वी एस येदियुरप्पा ने कर्नाटक के मुख्यमंत्री के रूप में दो हज़ार आठ में आज ही के दिन शपथ ली थी। स्वतंत्रता सेनानी पत्रकार रामानंद चैटर्जी का जन्म अठारह सौ पैंसठ में आज ही के दिन हुआ। हिंदी के जाने माने निबंधकार कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का जन्म उन्नीस सौ छह में आज ही के दिन हुआ। हिंदी फिल्म और रंगमंच अभिनय के इतिहास पुरुष और मुंबई में पृथ्वी थिएटर स्थापित करने वाले पृथ्वीराज कपूर ने दुनिया को अलविदा उन्नीस सौ बहत्तर में आज ही के दिन कहा था। भारत के पांचवें प्रधानमंत्री किसानों की आवाज बुलंद करने वाले प्रखर नेता चौधरी चरण सिंह ने उन्नीस सौ सतासी में दुनिया को अलविदा आज ही के दिन कहा था। सितंबर महीने तक 30 से ज्यादा खिलाड़ी हो सकते हैं आईपीएल से बाहर। कोविड 19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए आईपीएल को बीच में ही स्थगित कर दिया गया था, जिसके बाद बीसीसीआई की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार सितंबर महीने में एक बार फिर से आईपीएल को शुरू किया जा रहा है। हालांकि सितंबर महीने से शुरू होने वाले आईपीएल में तीस से ज्यादा खिलाड़ी के बाहर होने की उम्मीद जताई जा रही है, जिसके कारण कई टीमों को भारी नुकसान भी हो सकता है। खबरों की माने तो इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ियों की बाकी बचे आईपीएल मैचों में भाग लेने की संभावना बहुत ही कम है। इंग्लैंड क्रिकेट टीम के मैनेजिंग डायरेक्टर एशले जाइल्स ने साफ साफ कहा है कि उनका कोई भी खिलाड़ी अब आईपीएल के बाकी बचे मैच में नहीं खेलेगा। ईएसपीएन क्रिक इन्फो में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने कहा कि अपने खिलाड़ियों को हम आराम देना चाहते हैं। अब स्मार्टफोन पर तूफान को लेकर मिलेगी पल पल की जानकारी। अक्सर तूफान आने से पहले कई लोगों को इस बात की जानकारी ही नहीं होती, लेकिन अब पल पल की जानकारी आपके स्मार्टफोन पर मिलने वाली है, जिसके तहत आज हम आपको कुछ ऐसे वेबसाइट के बारे में बताएंगे जिनकी मदद से आप साइक्लोन को ट्रैक कर सकते हैं, जिसके तहत आप ऑफिशियल इंडिया जीओवीटी की वेबसाइट पर जाकर के देख सकते हैं, जिसके तहत ये भारतीय मौसम विज्ञान का आधिकारिक वेबसाइट है। इस वेबसाइट को मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने विकसित किया है, जिस पर तूफान को ट्रैक किया जा सकता है, जिसके तहत अब आप मौसम dot I M D dot G O V dot I N और W W W dot cyclocane dot com या फिर W W W dot hurricane zone dot N E T जैसी वेबसाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सभी वेबसाइट के होम पेज पर तूफान के बारे में आपको लगभग सारी जानकारी मिल जाएगी। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रविंद्र पासवान, शंकर मुखिया, कन्हैया राज, इर्तिका शाहीन, दिलखुश कुमार, अतीक खान, अजीमा फिरदौस, सुनील कुमार महतो, निशु कुमारी, दीपक श्रीवास्तव, रंजीत कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार Yaas, Yaas तूफान के कारण आपके यहाँ बिजली और जल जमाव की समस्या देखने को मिली है या नहीं? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।